हेलो दोस्तों, welcome back to finance Jankari YouTube channel. मैं हूं अभिजीत और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि SBI में किसी भी चेक का पेमेंट को कैसे स्टॉप करते हैं। दोस्तों अगर आपका चेक कहीं पे भी लॉस्ट हो गया या दोस्तों आपको लगता है कि आपका चेक मिसयूज हो सकता है, तो इस केस में आपका चेक का जो पेमेंट है वो दोस्तों स्टॉप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले क्या होता था दोस्तों, सारे लोगों को बैंक जाना पड़ता था और ब्रांच जाके आपका चेक का जो पेमेंट है वो स्टॉप करना पड़ता था। लेकिन अभी जैसे ही डिजिटली दोस्तों हर चीज़ ग्रो कर रहा है तो बैंक भी अपना इसमें सिस्टम लॉन्च कर दिया। आप योनो एप्लीकेशंस के थ्रू दोस्तों इंस्टेंट आप अपना चेक का किसी भी चेक का पेमेंट को आप स्टॉप कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि दोस्तों मैं सारे चीज़ें आपको अच्छे से समझा। दोस्तों अगर आप banking, personal finance and investment related videos देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को नीचे सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों लेके चलता हूं मैं मेरा मोबाइल के स्क्रीन में और वहां पे मैं आपको योनो एप्लीकेशन को ओपन करके दिखाता हूं कि आप चेक का पेमेंट को कैसे स्टॉप करेंगे।
दोस्तों अगर आपके मोबाइल में S B I YONO app install नहीं है तो आप सबसे पहले प्ले स्टोर में जाइए और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है SBI योनो। तो आप जैसे SBI योनो लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने दो ऐप आएगा। दोस्तों लाइट ऐप को आपको इंस्टॉल नहीं करना है, जो ओरिजिनल ऐप है यानी योनो SBI जो ओरिजिनल ऐप है इस ऐप को आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। जैसे दोस्तों मेरा ये ऐप ऑलरेडी इंस्टॉल है, उसके बाद आपको यहाँ पे ओपन करना है। दोस्तों अगर आपने SBI YONO app के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं करके रखा तो सबसे पहले आप अपना अकाउंट डिटेल्स और ओटीपी को एंटर करके सबसे पहले रजिस्टर कर लीजिए, उसके बाद आपको लॉगिन करना है। चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आप किसी भी चेक का पेमेंट को कैसे स्टॉप कर सकते हैं SBI के अंदर। दोस्तों SBI YONO app पे लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में कॉर्नर पे क्लिक करना है और आप जैसे कॉर्नर पे क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा दोस्तों सर्विस रिक्वेस्ट करके। तो ये सर्विस रिक्वेस्ट ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही सर्विस रिक्वेस्ट ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे सर्विस को रिक्वेस्ट करने के लिए ऑप्शंस आएगा। जैसे आप यहाँ पे अपना पिन को मैनेज कर सकते हैं, एटीएम कार्ड को भी ब्लॉक कर सकते हैं, आप अपना एसएमएस अलर्ट को मैनेज कर सकते हैं, स्टॉप कर सकते हैं किसी चेक का पेमेंट, और भी तरह तरह की चीज़ें आप इस ऐप से मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं सारे चीज़ें डिटेल्स में बताऊंगा आने वाले टाइम पे। चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे कि आप SBI का चेक पेमेंट कैसे स्टॉप कर सकते हैं SBI YONO app से। तो दोस्तों आप जैसे सर्विस रिक्वेस्ट ऑप्शंस के ऊपर आएंगे तो आपको यहाँ पे सबसे नीचे दोस्तों दिखेगा चेक करके एक ऑप्शन, तो चेक ऑप्शंस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही चेक ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे अलग-अलग यहाँ पे ऑप्शंस दिख जाएगा। जैस-, जैसे दोस्तों आप न्यू चेकबुक के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, आप अपना चेकबुक का इंक्वायरी चेक कर सकते हैं, यानी अगर आप किसी चेक से पेमेंट किया है या दोस्तों आप किसी चेक से विड्रॉ किया तो उसका क्या स्टेटस है आप उसको चेक कर सकते हैं। आप चेक का पेमेंट को स्टॉप कर सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों किसी भी चेक का जो डिपॉजिट है वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो जैसे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चेक पेमेंट को कैसे स्टॉप करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन दिख रहा है stop cheque, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
दोस्तों आप जैसे stop cheque ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना जो अकाउंट नंबर है वो चूज़ कर लेना है। चलिए दोस्तों मैं मेरा अकाउंट नंबर यहाँ पे सबसे पहले चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों अकाउंट नंबर चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे डालना है टाइप ऑफ चेक, यानी आपका जो चेक है ये किस टाइप की है। दोस्तों अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ, SBI की तरफ से दो तरह की चेक प्रोवाइड किया जाता है। सबसे पहला होता है नॉर्मल चेक जो हर कोई बंदा यूज़ करता है। दूसरा होता है दोस्तों मल्टी सिटी चेक। ये मल्टी सिटी चेक क्या होता है मैं आपको शॉर्ट में थोड़ा बता देता हूँ। देखिए दोस्तों SBI का मल्टी सिटी चेक से आप किसी भी ब्रांच में, यानी जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उसको छोड़ के भी आप किसी भी ब्रांच में इंडिया के अंदर, तो आप अपना उस चेक से विड्रॉ कर सकते हैं। दोस्तों ये जो मल्टी सिटी चेक होता है ये ऑल इंडिया में वैलिड होता है, लेकिन जो नॉर्मल चेक होता है उससे सिर्फ आप जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उसी ब्रांच से आप यहाँ से पैसा निकल सकते हैं। तो आपका पास जो भी चेक है, जैसे नॉर्मल चेक है तो आप नॉर्मल चेक सिलेक्ट करना है। अगर आपके पास मल्टी सिटी चेक है तो आप मल्टी सिटी चेक को सिलेक्ट कीजिए। अगर आपको नहीं पता कि आपके पास कौन सा चेक है, आप चेकबुक को ओपन कीजिए। सबसे पहला जो फर्स्ट पेज आएगा तो फर्स्ट पेज में आपको वहाँ पे दिख जाएगा, आपके सामने लिखा रहेगा। अगर मल्टी सिटी चेक होगा तो वहाँ पे प्रिंटेड होगा दोस्तों मल्टी सिटी चेक, और आपका नाम भी वहाँ से प्रिंटेड होता है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेक नंबर डालना होता है। दोस्तों देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब भी आप किसी को भी चेक दे या आपको कहीं पे भी दोस्तों आप चेक लेके जा रहे हो, उससे पहले आप उस चेक का नंबर को ज़रूर नोट कर लीजिए। कभी भी दोस्तों 99% लोग कभी भी अपने चेक के ऊपर ध्यान नहीं रखते, लेकिन आपको ये गलती नहीं करना है। जब भी आप किसी चेक के ऊपर दोस्तों जैसे आपके पास चेकबुक डिलीवर होता है तो आप सबसे पहले उस चेक का एक फोटो ले लीजिए अपने मोबाइल में, या दोस्तों आप वो जो नंबर है वो आप नोट करके रख लीजिए, क्योंकि ये चेक नंबर अगर आपका जो चेकबुक है वो मान के चले कि लॉस्ट हो जाता है, या दोस्तों किसी यूजर से या दोस्तों किसी कारण से आपको लग रहा है कि आपका जो चेकबुक है उससे कोई भी मिसयूज़ हो सकता है, दोस्तों अगर उस केस में आपके पास चेक नंबर होगा तो आप यहाँ से अपना चेक नंबर को एंटर करके आप अपना जो चेक का पेमेंट है उसको स्टॉप कर सकते हैं, जिससे आपके चेक से कोई भी फ्रॉड या दोस्तों कोई भी मिसहैपनिंग होने से बच जाओगे। तो आपको जैसे यहाँ पे मैं एग्जाम्पल दोस्तों कुछ भी डाल देता हूँ चेक नंबर, लेकिन आपको यहाँ पे अपना जो सही चेक नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना होगा। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे मेरा जो चेक नंबर है वो यहाँ पे डाल दिया हूँ। चेक नंबर डालने के बाद आपको नीचे एक और ऑप्शन आएगा दोस्तों, किस रीजन से आप अपना चेक का पेमेंट को स्टॉप करना चाहते हैं, तो आपका जो भी जेन्युइन रीजन है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। जैसे कोई एक एरर में आप इशू कर दिया तो उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका चेकबुक दोस्तों चोरी हो गया तो आप उस केस में स्टोलन सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने अपना चेक को रीइशू किया तो रीइशू के लिए दोस्तों आपको चेक रीइशू पे क्लिक करना है। अगर आप किसी को चेक दिया और उसको दोस्तों आप खुद से मतलब कैश में पेमेंट कर दिया तो आपको यहाँ पे पेड इन कैश में सिलेक्ट करना है। दोस्तों इसके अलावा अगर आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन है जिस वजह से आप अपना जो चेक पेमेंट है वो स्टॉप करना चाहते हैं तो आप आधार पे क्लिक कीजिए। मैं दोस्तों मान के चलिए यहाँ पे स्टोलन पे क्लिक करता हूँ, यानी दोस्तों मेरा जो चेक है वो खो गया तो मुझे स्टोलन पे चेक करना है। आपके जो भी रीजन होगा आप वहाँ पे रीजन को डाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा नीचे आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर दिख रहा होगा, ये service charge of one hundred rupees plus applicable tax leave. इसका मतलब क्या है दोस्तों कि अगर आप किसी भी चेक का कैंसिल करेंगे तो आपको यहाँ पे जैसे आप न्यू चेकबुक मंगवाएंगे तो आपको यहाँ पे दोस्तों 100 से लेके 500 प्लस आपको यहाँ पे जीएसटी भी लगेगा।
ठीक है। और ये जो अमाउंट है 500, ये मैक्सिमम है, लेकिन मिनिमम आपको 100 रुपये लगेगा ही। ये डिपेंड करता है ब्रांच टू ब्रांच, आपके कौन सा अकाउंट है उसके ऊपर ये सारी चीज़ें डिपेंड करता है। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, तभी आप किसी चेक का पेमेंट को स्टॉप करें जब आपको लगता है कि उस चेक से आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। तो उस केस में आप छोटा मोटा फीस को मत देखिएगा, आप अपना जो चेक का पेमेंट है उसको जरूर स्टॉप करना। उसके बाद दोस्तों आपको जैसे यहाँ पे आप अपना चेक नंबर डाल देंगे, आपको यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपने डाला वो आ जाएगा। आप इसको जरूर रीचेक कर लीजिए। रीचेक करने के बाद I have read and agreed to the term and conditions पे टिक करना है। उसके बाद आपको कन्फर्म बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों कन्फर्म बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देंगे तो आपका जो चेक का जो पेमेंट है वो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा।
सो, दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा कि SBI में किसी भी चेक का पेमेंट को आप कैसे स्टॉप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करता हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related update पाने के लिए हमारे चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करें और दोस्तों जो पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।